क्या आप जानते हैं कि समुद्री घोडे प्रजाती के नर प्रेगनेंट होते हैं? दरसल ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि मादा समुद्री घोडे अपने अंडे नर समुद्री घोडे की थैली में ट्रांसफर कर देती हैं। जिसके बाद 45 दिनों तक नर इन अंडों को अपनी थैली में रखता है, जब तक बच्चे पूरी तरह से विक्सित नहीं हो जाते हैं। ऐसे और भी फैक्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।